गाइस पहले पहले बात करते हैं जोकर के अपडेट के बारे में आज सब भी जानते हो कि जोकर अपकामिंग मूवी डीसी की जिसके शूट चल ला है अभी रिसेट में और देन हमें कोई ना कोई जोकर का ओफिशली लुक नजर आता है हम उसके कोई अफिशली नहीं कह सकते हैं क्योंकि काफी टैस्ट पोटेज हैं काफी शूट है और जिसमें कि जोकर के हमें नए-एन लुक देखने को मिलना है जो कि काफी डिफरेंट है, बहुत ही जादा डिफरेंट है, जो कि आस तक हमने कभी जोकर को देखा भी नहीं है, जैन आप कह सकते हो, डार्क नाइट से बिलको अलग है, पुराने वाली बैटमॉर मुवी के जोकर से भी काफी अलग है, जैसा कि आप रिसेट में जो इमेज एक ये भी लुक लॉंचू होता, जो कि टेश्ट फूट इसकी, बड़ ये लोग केसी को पसंद भी नहीं आया, और अभी हाली में जो लुक लॉंचू आए, उससे तो और ज्यादा कन्विजन हो रहा है, कि एक्च्छल में DC उनिवर्स की जोकर सोलो मुवी में क्या चल ला है, और देन काफी फैंस तो उमीद कर रहे हैं कि जोकर की जो सोलो मुवी आ रही है, वो सोसाइट स्कॉर्ट 2 के जोकर से ज्यादा बेटर हो, क्योंकि सोलो मुवी बनाना एक केरेटर के उपर काफी वड़ी बात है, और देन जोकर का जो ऑफिचली लुक लॉंचू मैं तो चाता हों कि बढ़ी ही हो, और खतरनाक भी हो, और उपर से एंटी हीरो भी हो, देन सोलो मुवी है, तो विलिन तो कौन होगा, आप भी थोड़ा गन्विजन हो रहे होंगे, वो तो मुवी देख के ही पता चलेगा, तब यहाली में शूट हुआ है, जिसमें कि आ प्रीसेट करना चाते है, किलिंग द जोकर, जिसमें कि वो आपर वोडन को गोली माण देता है, तो एक बहुत अच्छा क्लू मिल सकता है हमें, तो गाइस यह था वो पहला अपडेट, और बात करते हैं, वर्ट्स ओप एरी की ऑफिशली रिलिजिंग डेट के बारे में, आप सभी को यह अपकमिंग मुवी, जिसकी कोई शूट के पता नहीं है, कौन सा बाट का पता नहीं है, और जो रिलिजिंग डेट है, वो ऑफिशली अनौंस कर दिये, जो इसकी रिलिजिंग डेट है, वो है साथ परवरी 2020 की, जी हाँ, एक साल का अपका बड़ा अंतर है इस मुवी मे है, और देन अभी हाली में मैं आपको यह पताऊंगे, यह 2019 को रिलिजिंग डेट मिली है, तो देखते हैं कि यह मुवी कितना कामल करपाए कि DC यूनिवर्स की, तो आच लिए बस इतना ही, अगर आपको YouTube पसंद आए तो बढ़ी लाइक, कमेंट, शेयकर हो जो अन्ते इस गेटखते हैं मैं आपको कामल करना